Hello friends, welcome to gardening with Hitesh. आज मैं आपसे इस वीडियो में एक succulent प्लांट के खूबसूरत जो है फूल शेयर करने वाला हूँ। तो जो ये आप वीडियो में देख रहे हैं यही है वो succulent प्लांट। हाँ, देखने में ये बिल्कुल जो है कैक्टस की तरह दिखता है और देखने में ऐसे लगता है जैसे इसके ये कांटे हैं और बहुत ही तेज़ कांटे होंगे, लेकिन ये बिल्कुल सॉफ्ट टू टच होते हैं, बिल्कुल भी इनमें कांटे नहीं होते हैं। इनकी बनावट ही ऐसे होती है जैसे दिखता है कि इनमें जो है तेज़ धार कांटे हों। तो ये प्लांट मेरे पास काफ़ी पुराना है और इसकी मेरे पास तीन वैरायटीज़ हैं और हर साल इसमें जो है मुझे फूल देखने में मिलता ही मिलता है। हालांकि इसकी जो एक वैरायटी है जिसमें सबसे खूबसूरत फूल निकलता है वो फूल अभी तक मेरे गार्डन में नहीं खिला है, लेकिन जो दो इसकी वैरायटीज़ हैं उसमें मुझे हर साल फूल देखने को मिलते हैं। तो ये देखिए, आप देख रहे हो ये इसकी बड है। बड आप देख सकते हो काफ़ी मोटी है और काफ़ी बड़ी भी है साइज़ में। मोस्टली जो succulent होते हैं उनके फूल ना इतने देखने में सुंदर नहीं होते हैं मोस्ट ऑफ द सक्यूलेंट्स में, लेकिन इसके जो है फूल काफ़ी प्यारे होते हैं देखने में और थोड़े अलग से भी होते हैं। तो ये जो तीन वैरायटीज़ है वैसे तो, लेकिन जो ये दो वैरायटीज़ हैं मेरे पास ये मुझे हर साल जो है फूल दे देती हैं। और काफ़ी ज़्यादा मैंने इस प्लांट को मल्टीप्लाई किया है जगह जगह मेरे गार्डन में, ये आपको देखने को मिल जाएगा। बहुत ही इजी टू प्रोपोगेट भी है ये प्लांट। ये देखिए, ये एक कप है तो इसमें मैंने लगाया था, तो थोड़ी सी कटिंग्स लगाई थी और अब देखो कितना ये बुशी हो चुका है। आप देख सकते हो पूरा कप भर चुका है और इसमें देखिए ये फूल खिल भी चुका है। जो बड़ा पॉट है उसमें बर्ड बनी थी काफ़ी टाइम से, लेकिन वो लेट खिली, ये काफ़ी जल्दी खिल गई। और आप देख सकते हो कितना प्यारा इसका फूल है। बिल्कुल आ, कई बार दूर से देखने में ऐसे लगता है जैसे आर्टिफिशियल सा हो और थोड़ा यूनिक सा लगता है मुझे। और मतलब कि इसका आप पैटर्न देख सकते हो फूल का, काफ़ी अलग है, जो कि फिर अट्रैक्ट करता है सबको अपनी तरफ। और देखिए जैसे मतलब कि स्टार फिश जैसे होती है ना, वैसे इसकी बनावट होती है देखिए। और ये इसके जो बीच में स्पॉट्स हैं ये आप देख सकते हो कितना इसे जो है खूबसूरत लुक ये दे रहे हैं। बिल्कुल थोड़ा सा जैसे ना टच करने पे इस पे जैसे खुरदरापन सा लगता है।
और काफ़ी प्यारा ये देखने को लगता है ये वाला फूल। और एक मेरे पास ये वाली वैरायटी है huernia की, तो इसमें भी देखो ऐसे लगते हैं काफ़ी इसके जो हैं कांटे जो हैं शार्प हैं, लेकिन ये भी बिल्कुल सॉफ्ट टू टच होते हैं। और सबसे ज़्यादा जो ये huernia मेरे गार्डन में फ्लावरिंग करता है वो यही वैरायटी है। ये देखो कितना प्यारा इसका फूल है, डार्क महरून कलर का, और ये इतनी ज़्यादा फ्लावरिंग करता है ना, ये गर्मियों से ही शुरू हो जाता है और बरसात तक आराम से ये फ्लावरिंग करता जाता है। बस इसकी यही है कि इसके फूल एकदम जो है मिट्टी को टच करते हैं, बिल्कुल नीचे से ही इसके फूल निकलते हैं और कई बार तो दिख भी नहीं पाते। ये देखो जैसे ये यहाँ पे एक फूल खिला हुआ है, ये आप देख पा रहे होंगे, ये दिख ही नहीं रहा है। तो बस यही इसकी एक प्रॉब्लम है, चाहे आप इसे बड़े पोट में लगा दो, जैसे भी लगाओ, लेकिन ये दिखता नहीं है। तो फ्लावरिंग ये वाली वैरायटी जो है बहुत ज़्यादा करती है। तो ये मैं आपको आ, शायद दूसरे दिन की वीडियो दिखा रहा हूँ, हाँ दो दिन बाद की ये क्लिप है। तो इसमें देखो अब ये जो है फूल इसका भी खिल चुका है, ये आप देख सकते हो कितना प्यारा लगता है। और ये इसका जो फूल ये खिलता है ना, ये ऐसे नहीं कि सॉफ्ट सा हो, बिल्कुल पतली सी पेटल हो, ऐसा नहीं है। इसकी बड भी काफ़ी थिक होती है और ये जो फूल खिलता है ना इसका, ये भी काफ़ी हार्ड होता है। ऐसे नहीं कि सॉफ्ट सी पेटल हो जैसे पोर्चुला का, गुलाब की होती हैं, है ना, बिल्कुल ऐसे मुरझा जाती हैं, वैसा नहीं है। और काफ़ी दिनों तक ये ऐसे खिला भी रहता है। एक बार जब ये खिल जाता है तो ये नहीं कि नाइट में बंद हो जाता है, ऐसा नहीं है, ऐसे फिर ये खिला रहता है। और देखिए कितना प्यारा लग रहा है। और थोड़ी बहुत अगर हम इसके केयर की बात करें तो इसमें सिर्फ़ और सिर्फ पानी का ध्यान रखना है, लोकेशन का भी इतना मैटर नहीं करता है। फुल डे की सनलाइट, हाफ डे की सनलाइट एंड पूरे कंप्लीट शेड में भी ये प्लांट चल जाता है। लेकिन मेरे अकॉर्डिंग अगर आप इसे फुल डे की सनलाइट में रखोगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि जैसे कई बार बारिशें होती हैं, हम शेड में रख देते हैं, है ना, पानी ज़्यादा हो जाता है, तो ये काफ़ी बार मेरे साथ हुआ है कि ये गलने लग जाता है, स्पेशली इस पोट में। इस पोट में काफ़ी ये भरा हुआ था तो ये गलने लगा था, तो अब इसे मैंने हटा के जो है यहाँ छाया से हटा के कंप्लीट शेड में था ये, तो यहाँ धूप में इसे रखा हुआ है। तो पानी काफ़ी ज़्यादा बर्दाश्त कर लेता है, मतलब कि अंडर वाटरिंग काफ़ी ये झेल जाता है, ओवर वाटरिंग से ही गलता है। और धूप में रखें तो ज़्यादा अच्छे रिजल्ट्स आपको देखने को मिलेंगे, फूल भी देखने को मिलेंगे एंड प्लांट की जो है बनावट, कलर, ग्रोथ सारी अच्छी होगी अगर आप इसे आधे दिन की या फुल डे की सनलाइट में रखेंगे। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो, वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को।